नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले टेक न्यूज़ और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अभी हमारे चैनल इंडियन टेक जुगाड़ को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शरण कुमार, आप देख रहे हैं Indian Jugad tech. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Jio की तरफ से अभी जो ऑफर लॉन्च किए गए थे तीन सौ निन्यानवे वाला और तीन सौ नौ रुपये वाला, उन्हीं के जवाब में अब एयरटेल की तरफ से भी तीन सौ निन्यानवे और दो सौ चौवालीस रुपये के दो नए पैक आए हैं, जिनमें आपको काफ़ी अच्छा benifit दिया जा रहा है। तो इस वीडियो में सारी डिटेल मैं आपको बताने वाला हूं कि एयरटेल ने कौन सा नया ऑफर लॉन्च किया और उसमें आपको क्या-क्या benifit मिल रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलती है सबसे पहले आपको latest tech news. So friends, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते होंगे, Jio ने अभी नए ऑफर लॉन्च किए थे जिसमें आपको तीन सौ नौ रुपये वाला और तीन सौ निन्यानवे रुपये वाले दो प्लान काफी अच्छे प्लान मिल रहे थे। तीन सौ निन्यानवे रुपये वाले में आपको पूरे 84 डेज का वैलिडिटी मिलता है, जबकि तीन सौ नौ रुपये वाले में मिलता है आपको 56 डेज का वैलिडिटी और पर डे आपको वन जी बी डाटा मिलता है। तो इसी के जवाब में वोडाफोन ने भी ऐसा ही एक ऑफर दिया था जिसपे आपको दो सौ चौवालीस रुपये में पूरे 70 डेज का वैलिडिटी मिल रहा था और पर डे आपको वन जी बी डाटा मिल रहा था। लेकिन वो ऑफर जो था वो वोडाफोन के नए सब्सक्राइबर्स के लिए था। लेकिन आज जो एयरटेल की तरफ से ऑफर आया है वो एयरटेल के सभी यूजर्स के लिए, यानी कि अगर आप एयरटेल के नए यूजर हैं तो भी इस ऑफर को ले सकते हैं, अगर आप एयरटेल के पुराने यूजर हैं यानी कि एयरटेल के एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो भी इस ऑफर को ले सकते हैं। जो पहला ऑफर है एयरटेल की तरफ से वो है दो सौ चौवालीस रुपए का। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना होगा कि जो वोडाफोन का ऑफर था वो भी दो सौ चौवालीस रुपए का ही था और यहाँ पर जो ऑफर है एयरटेल का वो भी दो सौ चौवालीस रुपए का ही है। दो सौ चौवालीस रुपए में आपको 70 डेज का वैलिडिटी मिल रहा है, पर डे आपको वन जी बी डाटा मिलने वाला है। साथ ही जो आपके एयरटेल से एयरटेल कॉलिंग्स रहने वाली हैं वो आपकी बिल्कुल फ्री रहने वाली है, अनलिमिटेड। लेकिन यहाँ पर और दूसरे जो अदर नेटवर्क पर आप कॉल करेंगे तो वो आपकी यहाँ पर फ्री नहीं मिलने वाली है। तो इसीलिए एयरटेल ने दूसरा भी ऑफर लॉन्च किया है जिसका प्राइस यहाँ पर रखा गया है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो ये थ्री नाइन्टी नाइन वाला जो प्लान है वो Jio के थ्री नाइन्टी नाइन वाले प्लान को देखते हुए लॉन्च किया गया है। Jio ने भी थ्री नाइन्टी नाइन वाला प्लान दिया है, तो एयरटेल Jio को फॉलो करते हुए तीन सौ निन्यानवे वाला प्लान लेकर आया है जिसमें आपको 70 डेज का वैलिडिटी मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर काफ़ी लोगों को अगर आप अपने माई एयरटेल ऐप में चेक करेंगे तो आपको वहाँ पर 84 डेज का वैलिडिटी भी मिल सकता है। यानी कि एयरटेल ये अपने यूजर्स को अलग-अलग हिसाब से वैलिडिटी दे रहा है, किसी को 70 डेज का भी वैलिडिटी मिल रहा है और किसी को 84 डेज का वैलिडिटी भी मिल रहा है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। और पर डे आपको वन जी बी डाटा मिलने वाला, आपकी एयरटेल से एयरटेल अनलिमिटेड कॉल्स रहने वाली। साथ ही जो दूसरे नेटवर्क पर आप कॉल कर पाएंगे वो पर डे आप 300 मिनट तक की कॉल कर पाएंगे। अगर यहाँ पर वीकली बात की जाए तो आप पूरे वीक में यहाँ पर 1200 मिनट की कॉलिंग्स कर पाएंगे। और इन दोनों ही ऑफर्स में यानी कि दो सौ रुपये वाले में और तीन सौ निन्यानवे रुपये वाले में आपको एसएमएस फ्री नहीं मिल रहे हैं और पर डे आपको दोनों में वन जीबी डाटा मिल रहा है। इन दोनों ही ऑफर्स में आपको जो डाटा मिलेगा वो लिमिटेड वन जीबी डाटा मिलेगा पर डे का। उसके बाद में आप डाटा यूज़ नहीं कर पाएंगे। लेकिन Jio के जितने भी प्लान हैं उनमें आप वन जीबी या टू जीबी डाटा तो यूज़ करते हैं, साथ में उसके बाद में आपकी स्पीड कम हो जाती है वन ट्वेंटी एट के बी पी एस और उसमें आप अनलिमिटेड डाटा यूज़ कर सकते हैं। लेकिन एयरटेल के प्लान में आप अनलिमिटेड डाटा यूज़ नहीं कर पाएंगे, आपको लिमिटेड वन जीबी डाटा मिलने वाला है। तो मेरे हिसाब से अगर आपके एरिया में एयरटेल की कवरेज अच्छी है तो ये दोनों ही ऑफर काफ़ी अच्छे ऑफर लग रहे हैं इस समय, क्योंकि जो वन जीबी डाटा है वो एक एवरेज यूजर के लिए काफ़ी रहता है। सो फ्रेंड्स, आपका क्या ओपिनियन है? क्या आप समझते हैं कि एयरटेल के ये दो नए ऑफर काफ़ी अच्छे ऑफर हैं या जो Jio ने अभी ऑफर दिए हैं वो वाले काफ़ी अच्छे ऑफर हैं? आप एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको क्या लगता है कि एयरटेल ने इस बार काफ़ी अच्छे ऑफर दिए या जो Jio के ऑफर चल रहे हैं वही आपके लिए अच्छे ऑफर हैं। तो आप क्या समझते हैं, एयरटेल इन ऑफर से Jio को टक्कर दे पाएगा या नहीं दे पाएगा? सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। प्लीज इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।